श्री गनेशा या नमाहा, नमस्कार दोस्तो, यह राशीफल चंद्र राशी पर आधारित है तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमाँ आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो, इस दिन चंद्रमाँ आपकी कुंडली में बारवे भाव में रहेंगे दोस्तो बारवे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता है अगर आप विदेश में रहते हैं, विदेश में बिजनेस करते हैं, नोकरी करते हैं तो आप के लिए ये दिन काफी अच्छा रहेगा जी हाँ दोस्तो बारवे भाव में चंद्रमा के होने से आपको विदेश से लाब होगा विदेश में अगर आपका बिजनेस है या आप विदेश में नोकरी करते है तो आप के लिए ये समय शुब रहेगा विदेश से आप धन कमा पाओगे, विदेश से धन कमाने के अच्छे मोके आपको इस समय में मिल सकते है जो स्टूड़न्स पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं, उनकी इच्छाय भी पूरी हो सकती है विदेश से आपको हर तरह का लाब इस समय में मुंकिन है लेकिन बाकी चेत्रों में लाब होनी की संभावना काफी कम रहेगी क्यूकि इस दिन सुबह से ही आलस से से घिरे रह सकते है काम करने की गती धीमी रहेगी, हर काम में रुकावटी नजर आ सकती है इस दिन आपका मन भी परेशान रहेगा किसी प्रकार का टेंशन भी आपको इस समय में सता सकता है इस समय में आपको चोट लगने की संभावना भी रहेगी तो आपको संभल कर रहना होगा इस वक्त आपको यात्राय भी करनी पड़ सकती है लेकिन यात्रा करने के लिए समय अनुकुल नहीं है, अगर करनी ही पड़े तो सावधानी जरूर बरते, कही पर भी लापरवाही ना दिखाए, अगर हो सके तो यात्रा कुछ समय के लिए टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, व्यापारियों को काम में रुकावटे, अगर कर सोच समझ कर ही करें, नोकरी करने वालों के लिए भी ये समय अनुकुल नहीं है, कारिक्षेत्र में वाद विवाद हो सकते है, काम में मन भी नहीं लगेगा, इस दिन आप तोल मोल कर ही बोले और हो सके तो अपने बौस से ना मिले, इस दिन दामपत्ति जीवन में अशांती रहेगी, पती पतनी के बीच नोक जोक हो सकती है, इस समय में हर काम में आपको सतर्प रहना होगा, किसी और के जगड़े से भी थोड़ा दूर ही रहेगा, नहीं तो आप उसमें फच सकते है, गर परिवार में अशांती का माहुल इस समय में देखने को मिल सकता है इस दिन लवलाइप में थोड़ा तना उत्पन हो सकता है, बीते हुए कल की बातों से भी परिशानिया आ सकती है, पार्टनर के साथ प्यार से पेशाए, अगर कोई विवात की स्थिती उत्पन होती भी है, तो उसे बढ़ने ना दे, स्टुडन्स के लिए भी ये समय रुक प्रावटे आ सकती है, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, मन भटक सकता है, इस वक्त अपने लक्षपर केंदरित रहे और अपना प्रयास जारी रखे, इस दिन स्वास्थे ठीक रहने की संभावना भी काफी कम रहेगी, इस समय में आप शारिरिक दुरबलता मैसूस कर सकते है, इनर्जी की कमी रह सकती है, साउधानी जरूर बरते, इस दिन आप अगर कववों को रोटी डालते हो, तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, जी हाँ, चाहे वो कववा रोटी खाए या ना खाए, आपको बस कववे के नाम के रोटी निकालनी है, किसी जरूरी काम स जाते वक्त, चांदी का सिक्का घर से ही साथ लेकर जाए, अगर कोई जरूरी काम इस वक्त तरना ही पड़े, तो ये उपाई जरूर करे, और अपने माथे पर अगर आप चंदन या केसर का तिलक लगाते हैं, तो शांती बने रहेगी, आपका मनशान्त रहेगा, जगड़ फसाद नहीं होगे, इन उपायों से मनशान्त रहेगा, कामों में आने वाली रुकावटी दूर हो सकती है, और दिन बहुत अच्छा बन सकता है, साथ ही दोस्तों मंदिर में जाकर भगवान का दर्शन करें, और एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुल्लक में जिस आते है, जो भी ग्रहों की निगेटिव इफेक्ट हम पर आ चुके है, वो निकल सकते है और हमारा पूरा शरीर पॉजिटिव इनर्जी से भर सकता है, इस वज़े से हमारा पूरा दिन अच्छा जाएगा, जी हाँ, इस वज़े से सुबह टहलने जाना काफी अच्छा होता है, खान पान में इस वक्त आप ध्यान रखे, योगा करे, एग्जर्साइज करे, इस दिन अगर आप पीले रंका इस्तेमाल करते हैं, तो आप के लिए अच्छा रहेगा, और तीन अग इस दिन आप के लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों सभी राशी के लोगों क के लिए कुछ जरूरी बात ये वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी स लभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती ह जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अ इन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती हैं, वो हम घर के उपर रख देते हैं, ले जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नत होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन आईना तस्वीरे electronic सामान सोफा कुरसी टेबल पलंग घडी जाडू गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोझुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धन्की देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद